के आजू बाजू में काले घेरे आ जाना आजकल एक नॉर्मल बात हो चुकी है। अगर आप ज़्यादा ऑनलाइन काम करते हो या रात में आप जल्दी सोते नहीं हो, आपका शेड्यूल कुछ ऐसा है, या आप बहुत स्ट्रेस लेते हो, या आपको जेनेटिक भी ये प्रॉब्लम हो सकती है, काले घेरे आपको आ सकते हैं। तो कई रीज़न होते हैं काले घेरे आने के। इस, इस पे ऑलरेडी मैंने दो वीडियोस बना के रखे हैं, अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखे तो प्लीज़ उन्हें चेक कर लीजिए। वो जो रेमेडी मैंने आपसे शेयर की है वो भी नेचुरल है और इफ़ेक्टिव है। आज आपसे कुछ ऐसी रेमेडीज़ मैं शेयर करने वाली हूँ, अगर आप इसे कंटिन्यू सात दिन लगाते हो तो आपको इसका इफ़ेक्ट बहुत अच्छा मिल जाएगा। काले घेरे आपके हंड्रेड परसेंट कम हो जाएंगे, लेकिन आपको इसे दिन में दो बार मीन्स सात दिन आपको ये कंटिन्यू लगाना है रेगुलर, कहीं आपको स्किप नहीं करने हैं। कुछ रेमेडीज़ आपसे मैं शेयर करने वाली हूँ, उनमें से कोई भी एक चूज़ कर लीजिए और आप इसे रेगुलर यूज़ करिए। ऐसा नहीं है कि सात दिन में बिल्कुल एकदम ख़त्म हो जाएंगे आपके काले घेरे, नहीं, लेकिन सेवेंटी टू एटी परसेंट आपके कम हो जाएंगे। ऐसे कुछ रेमेडीज़ है आपसे शेयर करने वाली हूँ, प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट देखिए, कहीं स्किप मत करिए। Guys welcome to my channel friends, मैं हूँ दीक्षा और मेरे चैनल पर स्किन केयर और हेयर केयर से रिलेटेड वीडियोस मैं अपलोड करती हूँ। अगर आपको अच्छे लगते हैं तो ही चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। आज आपसे शेयर करने वाली कुछ ऐसी रेमेडीज, डीआईवाई रेमेडीज जो अगर आप कंटिन्यू यूज़ करते हो तो सात दिन में आपको उसका इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। आप इसे लॉन्ग टाइम पे यूज़ कर सकते हो, अगर आपके काले घेरे घेरे ख़त्म भी हो जाए फिर भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। जो हमारी आंखों के नीचे ये जो स्किन होती है बहुत सेंसिटिव, बहुत नाजुक स्किन होती है चेहरे के मुकाबले, इसीलिए कभी भी हम यहाँ कोई भी क्रीम लगाए, कौन सी भी रेमेडी लगाए, जो हमारी रिंग फिंगर होती है उससे आपको लगाना है, क्योंकि इसका प्रेशर कम होता है मुकाबले इन फिंगर से। तो आपको कभी भी रिंग फिंगर से कोई भी रेमेडी लगानी हो तो उससे ही आप लगाइए। वहाँ की जो स्किन होती है बहुत सेंसिटिव होती है, तो वहाँ झुर्रियाँ जल्दी आ सकती है, तो आप इस बात का ध्यान रखिए। और आज आपसे रेमेडी शेयर करने वाली हूँ कुछ मैं ऐसे, तो फर्स्ट रेमेडी यहाँ मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ आलमंड ऑयल। आलमंड ऑयल बहुत ही अच्छे से डार्क सर्कल पर काम करता है। आलमंड ऑयल के कुछ ड्रॉप्स अगर आप सुबह और शाम मीन्स रात को सोने से पहले आप डार्क सर्कल्स पर लगाते हो, काले घेरों पे लगाते हो, सर्कुलर मोशन में रिंग फिंगर से आप मसाज करिए। इस, इसको आप कंटिन्यू सेवन डेज कीजिए, दो टाइम आपको करना है। रात को सोने से पहले आपको करना ही, अगर आप सुबह नहीं करना कर सकते हो तो एटलीस्ट रात को सोने से पहले आपको आलमंड ऑयल लगाना है, अच्छे से मसाज करनी है। कुछ दिनों में आपको इसका फ़र्क दिखने दिख जाएगा, क्योंकि आलमंड जो ऑयल होता है बहुत ही अच्छे से डार्क स्पॉट्स या डार्क सर्कल्स या स्किन हमारी डल हो जाती है उस पर काम करता है। यहाँ मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी टी बैग। टी बैग यहाँ जो नॉर्मल टी होती है वो भी हो सकती है, और जो ग्रीन टी हम यूज़ करते हैं उनकी जो टी बैग होती है, यूज़ करने के बाद जो टी बैग बच जाती है तो उसे आप फ्रिज में रखकर उन टी बैग को भी आपके आंखों पे आप ऐसे रख सकते हो।
दस या पंद्रह मिनट आप रखिए, आराम से रखिए। इससे भी क्या होगा, आपके जो डार्क सर्कल्स है, मीन्स अगर आप लेट नाइट्स होते हो, काम करते हो, लैपटॉप मोबाइल टीवी ज़्यादा देखते हो, मीन्स आपकी नींद कंप्लीट नहीं होती है, तो जो परमानेंट नहीं होते ये डार्क सर्कल्स, कुछ ऐसे डार्क सर्कल्स होते हैं परमानेंट नहीं होते, टेम्पररी होते हैं, लेकिन उनको हटाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। आगे जाके ये डार्क सर्कल्स आपके परमानेंट हो सकते हैं। तो आप टी बैग को यूज़ करिए, क्योंकि टी बैग में होता है टैनिन, और टैनिन जो होता है, जो डार्क स्पॉट्स होते हैं उसे कम करने में बहुत मदद करता है। इसे अगर आप सेवन डेज यूज़ करते हो तो आपको ज़रूर इसका फ़ायदा मिलेगा। यहाँ एक रेमेडी शेयर करने वाली हूँ, वो तो हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव है, लेकिन आपको पेशेंस के साथ इसे यूज़ करना होगा। टमाटर और नींबू, टमाटर मीन्स जो पका हुआ टमाटर होता है उसका आप थोड़ा सा जूस निकाल लीजिए, लेमन के कुछ ड्रॉप्स में ऐड कर लीजिए और उन्हें अच्छे से मिक्स करके आपके जो डार्क सर्कल्स है, काले घेरे, उस पर लगाइए, थोड़ी सी मसाज करिए, रेस्ट करने दीजिए, अच्छे से सूखने के बाद आप वॉश कर लीजिए। इसे अगर आप सेवन डेज कंटिन्यू यूज़ करते हो तो हंड्रेड परसेंट आपके काले घेरे कम हो जाएंगे। तो ये D I Y try and tested है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। आप चाहे तो टमाटर के साथ एलोवेरा जो जेल होता है या जो फ्रेश लीफ का एलोवेरा होता है उसे भी आप यूज़ कर सकते हो, उसे भी मिक्स करके आप इसी तरीके से लगा सकते हो। टमाटर में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है जो आपके डार्क सर्कल्स हो, काले घेरे हो, डार्क स्पॉट्स हो या सन टैनिंग हो या आपका स्किन डल हो चुकी है, उसमें बहुत ही अच्छे से टमाटर जूस काम करता है। तो आप टमाटर को इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, वो है आलू का रस। आलू का जो जूस होता है आप सबको मालूम है बहुत ही इफेक्टिव होता है। जो डार्क स्पॉट्स होते हैं, पिगमेंटेशन होते हैं, उस पर बहुत ही अच्छे से काम करता है। लेकिन पेशेंस के साथ आपको ये डी आई वाई यूज़ करने होते हैं, थोड़े से लॉन्ग टाइम ये चलते हैं लेकिन इफेक्ट देते हैं। लेकिन आलू का रस और उसमें आप लेमन मिलाकर लगा लीजिए। सात दिन आप इसे कंटिन्यू यूज़ करिए, दो टाइम दिन में यूज़ करिए, सुबह और रात को। अगर आप इसे रेगुलर बेस पे यूज़ करते हो तो इसका इफेक्ट आपको मिलने ही वाला है। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें। आलू के जूस में थोड़ा सा नींबू मिक्स करके उसे आप लगा लीजिए, बाद में 10 मिनट के बाद आप वॉश कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ बहुत ही सिंपल रेमेडी मैं शेयर करने वाली हूँ, वो है दूध। दूध आपको क्या करना है, ठंडा दूध लेना है। अगर आप रॉ मिल्क ले सकते हो, मीन्स कच्चा दूध, तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर कच्चा दूध नहीं है आपके पास तो फ्रिज में का जो ठंडा दूध होता है उसे थोड़ा सा निकाल लीजिए। तो आप डार्क सर्कल्स पर काले जो घेरे आ जाते हैं उस पर लगा लीजिए, अच्छे से सूखने दीजिए, बाद में आप फेस वॉश कर लीजिए। दूध भी बहुत इफेक्टिव होता है डार्क स्पॉट्स पे, पिगमेंटेशन पे, काले घेरे पे, डार्क सर्कल पे दूध बहुत ही अच्छे से इफेक्ट करता है। तो आप इसे पेशेंस के साथ यूज़ करिए। शेयर करना चाहूँगी संतरे की पाउडर। जी हाँ, अगर आपके घर में संतरे के पील्स हो तो उसे सुखाकर आप घर में बना सकते हो। अगर घर में नहीं है तो आप मार्केट वाली पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। बहुत सिंपल रेमेडी है लेकिन हंड्रेड परसेंट इफेक्ट देती है ये रेमेडी।
आपको क्या करना है, संतरे की जो पाउडर होती है उसमें थोड़ा सा गुलाब जल मिक्स करना है, उसकी पेस्ट बना लेनी है। स्मूथ पेस्ट को आपको लगाना है आपके डार्क सर्कल्स पे, या अगर आपके स्किन पे फेस पे कोई डार्क स्पॉट्स हो, या अगर आप पूरे फेस पे भी इसे लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा नहीं कि आपको सिर्फ डार्क सर्कल पे इसे लगाना है, आप पूरे फेस पे लगा सकते हैं। साथ ही में आप आपके काले घेरों पे भी इसे लगा सकते हो। रेस्ट करने दीजिए, अच्छे से सूखने दीजिए। में होता है विटामिन सी। संतरे में जिस मीन्स संतरे की जो पिल्स होते हैं उसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी होता है और विटामिन सी डार्क स्पॉट्स को कम करता है। पिगमेंटेशन हमारे स्किन पे आ जाती है, डल स्किन हो जाती है, डार्क स्पॉट आते हैं, स्किन आपकी डल दिखने लगती है और एज के अनुसार हमारी स्किन डल दिखने ही लगते हैं, काले घेरे आ जाते हैं। तो इस पर ये बहुत ही अच्छे से इफेक्ट करेगा। विटामिन सी इन सबको रिमूव करता है और संतरे के जो पिल्स होते हैं उनमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी होता है। तो आप इस तरीके से भी इसे यूज़ कर सकते हो। गुलाब जल में संतरे के पाउडर को थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए, काले घेरों पे लगाइए, सूखने के बाद ही आप वॉश करिए। हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिए। अगर आप आपकी डाइट अच्छी रखते हो, नींद पूरी लेते हो, पानी अच्छे से पीते हो, आपके जो सीजनल फ्रूट्स होते हैं, सब्जियां होते हैं, उन्हें इंक्लूड करते हो, तो जो काले घेरे हैं आपके बहुत ही जल्दी से कम हो जाएंगे। लेकिन आजकल हमारा लाइफस्टाइल ही ऐसे हो चुका है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन रहते हैं, मीन्स फ़ोन, लैपटॉप, टीवी पे हम ज़्यादा बिजी होते हैं, पूरी नींद नहीं होती है और स्ट्रेस लेवल जो होता है वो बहुत हाई हो चुका है आजकल। तो इसकी वजह से डार्क सर्कल्स या जो आ, काले घेरे होते हैं हमारे आईज़ पे आ ही जाते हैं। तो इन कुछ रेमेडियों को आप ट्राई कर सकते हो, कम ज़रूर हो गए आपके डार्क सर्कल्स, काले घेरे, तो आप भी ज़रूर ट्राई करिए। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब भी कर देना। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।